हेलो एवरीवन, आज है 18 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDFC First Bank के बारे में। देखिए, पचपन रुपए का ये शेयर है और देखा जाए तो पिछले कुछ दिनों से ये इसी रेंज के आसपास घूम रहा है। थोड़ी बहुत तेजी आती है, थोड़ी बहुत गिरावट आती है, एक लोअर लेवल से काफ़ी बड़ी रफ्तार पकड़ी, उसके बाद एक बड़ा करेक्शन भी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली बात करना बनता है कि IDFC First Bank में आखिर चल क्या रहा है, खरीदारी के मौके भी बन रहे हैं कि नहीं, और जिस तरीके के माहौल बने हुए हैं हाल फिलहाल में ग्लोबली बैंकिंग सेक्टर को लेकर, ऐसे में ये कौन सी पोजीशन पर नजर आ रहे हैं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDFC First Bank पचपन रुपए का ये शेयर है और पिछले अगर हम बात करें एक महीने की तो जहां था वहीं पर आ चुका, लेकिन इस बीच गिरावट भी थी, 53 पर गया, बड़ी रफ्तार पकड़ी, 57 पर गया, वापस अभी करेक्शन दिखा रहा है। अगर बात करी जाए पिछले एक साल की तो पिछले एक साल में 32% का ग्रोथ है। इस बीच तीस रुपए से भी कम कीमत पर ये मिल रहा था और साठ रुपए से भी ऊपर ये ट्रेड कर रहा था। बड़ी रफ्तार हमने देखी, डबल हो गया पैसा, लेकिन उसके बाद लगातार ये करेक्शन दिखा रहा है। अगर आप देखो तो एक बड़ी रफ्तार के बाद तेजी दिखाता हुआ है तो उससे ज़्यादा बड़ी गिरावट आती है, फिर थोड़ी बहुत तेजी आती है, उससे ज़्यादा बड़ी गिरावट आती है। तो देखा जाए तो एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्ट्री अभी हाल फिलहाल में ये शो कर रहा है। डेफिनेटली एक बड़ा बाउंस बैक हमें देखने को मिल जाता है बीच बीच में, लेकिन गिरावट उससे ज़्यादा फिर आ जाती है, फिर तेज़ी दिखाता है, फिर गिरावट आती है। तो कहीं ना कहीं नीचे की तरफ ज़्यादा नज़र आ रहा है और इसका सबसे बड़ा रीज़न है भैया जिस तरीके से सिलिकॉन वैली बैंक की हालत ख़राब हुई, पूरे बैंकिंग सेक्टर की ग्लोबली अगर आप देखो तो जो छोटी बैंक्स हैं वहाँ पर दिक्कतें आना शुरू हो रही है। रीज़न सिंपल है कि अगर बैंकिंग सेक्टर में इस तरीके के हालात बनते हैं तो लोग छोटी बैंक से ज़्यादा बड़ी बैंक पर ट्रस्ट ज़्यादा कर लेते हैं। मतलब जो लोगों ने बड़ा बड़ा पैसा छोटी बैंक्स में डिपॉजिट किया हो, हुआ होता है वो कहीं ना कहीं अपने पैसों का डाइवर्सिफिकेशन ढूंढते हैं और थोड़ा बहुत पैसा निकालना शुरू करते हैं, फिर उसको बड़ी बैंक्स में रखना शुरू करते हैं। तो ये एक रीज़न है जहां से छोटी बैंक्स के लिए शायद दिक्कत आ सकती है आने वाले दौर में। और दूसरी बड़ी बात यह है कि पैसा फंड रेज करना, देखो बड़ी बैंक्स जो होती है वो कम पैसों में, मतलब कम इंटरेस्ट रेट पर भी फंड रेज कर लेती है, लेकिन जो छोटी बैंक्स होती है वो ऐसे सिचुएशन में उनको हायर इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है फंड रेजिंग के लिए। और ये सिंपल बात है, ये हर बार होता है ये। और ऐसे में जो जब भी कोई क्राइसिस आता है बैंक से जुड़ा हुआ तो बड़ी बैंक्स को हमेशा फायदा होता है, छोटी बैंक्स हमेशा ऐसे में स्ट्रगल करती है कुछ वक्त के लिए। लेकिन IDFC First Bank छोटी बैंक ज़रूर है, लेकिन खराब बैंक नहीं है, पहली चीज़। हाल फिलहाल में एक बड़ी खबर भी आई है कि IDFC First Bank भैया मुंबई इंडियंस के साथ इन्होंने बैंक, वो इनके बैंकिंग पार्टनर है फॉर तीन साल के लिए आईपीएल सीजन को ले, को लेकर। देखो आईपीएल इस महीने के एंड में शुरू होने वाला है और मुंबई इंडियन का भैया बैंकिंग पार्टनर बन चुका है। तीन साल का इनका कॉन्ट्रैक्ट है, जो कि बड़ी बात है। और जाहिर सी बात है आईपीएल के दौरान मुझे लगता है कि मुंबई इंडियंस ऑलरेडी जब इनका बैंकिंग पार्टनर है तो काफ़ी बड़े पैमाने पर IDFC First Bank का आपको प्रमोशन देखने को मिलेगा आईपीएल के दौरान। और ऐसे में हो सकता है कि बीच बीच में थोड़ी बहुत रफ्तार पकड़ ले, भले ही बैंकिंग सिस्टम में थोड़ी सी गिरावट है, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि अभी एटलीस्ट जब तक आईपीएल शुरू नहीं होता है थोड़ा बहुत करेक्शन ये दिखा सकता है। और जिस तरीके के माहौल बने हुए इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं, और अभी हमने देखा कि किस तरीके से यूरोप में इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं, इसके अलावा चाइना भी अब इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की बात कर रहा है, इसके अलावा फेड्स भी बात कर रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की, और सब इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे तो इंडिया भी पीछे नहीं रहेगा भैया, इंडिया भी इंटरेस्ट रेट अपने बढ़ाने वाले हैं। और जब भी इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, एक डिमांड में श्रिंक आता है, तो कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म के लिए बोरोइंग कम हो जाती है और जिसकी वजह से बैंक्स के प्रॉफिट्स और रेवेन्यू पर असर पड़ता है। अगर बात करी जाए India sorry IDFC First Bank की, तो वॉल्यूम काफ़ी अच्छे हैं, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड कर रहे हैं, दो करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स हमने देखे हैं। इतना ही नहीं, अगर हम देखें तो मोतीलाल ओसवाल की बाइंग की रिकमेंडेशन है, सत्तर रुपये का टारगेट है, और तो और आईसीआईसीआई डायरेक्ट की भी बाइंग की रिकमेंडेशन है, सत्तर रुपये का टारगेट है। According to Money Control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। देखो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन इस प्राइस पर नहीं। मैं मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा सा बैंकिंग सेक्टर अभी थोड़ा सा और परेशानी से गुजर सकता है और ऐसे में खरीदारी के मौके थोड़े से और नीचे के लेवल पर यहाँ पर बन सकते हैं। कहाँ पर बनेंगे वो भी हम बात करेंगे वीडियो में। लेकिन इनके डिविडेंड पर नजर करें तो 2018 में इसने पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड पे नहीं किया है। और तो और सबसे अच्छी बात यहाँ पर जो हुई, देखो शेयर में जो तेजी आई है उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि इसने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। अब देखो रेवेन्यू इनके लगातार बढ़ रहे हैं, सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास के रेवेन्यू रहे पिछले फाइनेंशियल ईयर में 2022 में, लेकिन अभी और बढ़ेंगे क्योंकि अभी क्वार्टरली इनका रेवेन्यू अगर आप देखो तो आप देखो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कितना बड़ा ग्रोथ है, पाँच हज़ार नौ सौ ग्यारह करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा, इंटरेस्ट अर्निंग कह लो आप इसे, और जो इससे पहले के क्वार्टर में पाँच हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ के आसपास हुआ करता था, पिछले साल ये चार हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ था। तो देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत बड़ा है इंटरेस्ट अर्निंग, और सबसे बड़ा ग्रोथ आया है प्रॉफिट्स में, 604 करोड़ का मुनाफा इसने कमाया दिसंबर में, सितंबर में 555 था, इससे पहले पिछले साल ये 280 करोड़ का था। तो देखो ऑलरेडी हम सब जानते हैं कि कोविड के दौरान और इन सब के बाद जब इंटरेस्ट रेट कम हो गए थे तो डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिसकी वजह से फ़ायदा मिला बैंकिंग सेक्टर को भी फ़ायदा मिला, इनके रेवेन्यू प्रॉफिट्स हमेशा बढ़ना शुरू हो गए यहाँ पर। लेकिन अब थोड़ा सा श्रिंक आएगा और ऐसे में जो परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाई है ना, ये इतने बड़े रेवेन्यू इतने बड़े प्रॉफिट्स की, मुझे लगता है कि शायद अब इसको मेंटेन रखना, इवन अगर मेंटेन भी रखते हैं तो भी शेयर प्राइस के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि मार्केट प्रिडिक्ट करता है कि भाई ईयर ऑन ईयर ग्रोथ आनी चाहिए, अगर वो नहीं आती है तो कहीं ना कहीं एक नेगेटिव फैक्टर होता है और बाद में दोबारा करेक्शन आना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर अभी ये जो इनका प्रॉफिट 600 करोड़ का लास्ट क्वार्टर में हुआ है, अब ये उनको इससे बढ़ाना पड़ेगा हर क्वार्टर में। और अभी मान लो कि मार्च क्वार्टर में इनका प्रॉफिट 500 करोड़ का भी होगा तो भी वो अच्छा नहीं कंसिडर किया जाएगा और शेयर प्राइस में उसके चलते थोड़ा बहुत सही, लेकिन 8-9 परसेंट की गिरावट भी आएगी बाद में अगर इतना आता है तो। लेकिन अगर 700 करोड़ का हो गया तो वापस 8-10 परसेंट बढ़ जाएगा ये। तो ये एक बड़ी बात है यहाँ पर कि इनके क्वार्टर ऑन क्वार्टर अब एक्सपेक्टेशन बढ़ रही है, अब उस तरीके से इनको परफॉर्मेंस भी दिखानी पड़ेगी IDFC First Bank को।
हालांकि 40% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। और जहां तक बात करें शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 36.38% की होल्डिंग, हालांकि दिसंबर क्वार्टर का डेटा है, मार्च में प्रमोटर की होल्डिंग आपको बढ़ती हुई नजर आई क्योंकि आईडीएफसी लिमिटेड ने यहाँ पर खरीदारी करी थी, 40% की हिस्सेदारी अब, अब है उनके पास। 4.01% म्यूचुअल फंड के पास है, 5.62% डोमेस्टिक के पास है और यह दिसंबर का डेटा है। जब मार्च का डेटा अपडेट होगा तब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि म्यू-, कि म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक और एफआईएस ने यहाँ पर क्या किया है, खरीदा है या फिर बेचा है। IDFC First Bank देखो एक अच्छा बैंक ज़रूर है और मैं मानता हूँ कि डेफिनेटली यहाँ पर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी लॉन्गर टर्म में, लेकिन शॉर्ट टर्म का जो आउटलुक है बैंकिंग को लेकर मैं मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा सा पेन रहेगा, थोड़ा सा पैनिक रहेगा। और देखो यार, जब 2008 वाला क्राइसिस आया था, हम सबने देखा कि पहले शुरू में कुछ बैंक्स गिरना शुरू हुए थे, बाद में बड़ा क्राइसिस आया था। तो देखो पहले वाली ख़राब सिचुएशन नहीं है, अगेन मैं कह दूँ तो काफ़ी लोग कह रहे हैं कि वैसा वाला होगा, तो अगेन वो चीज़ रिपीट नहीं होगी, 2008 वाला क्राइसिस रिपीट नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, कुछ छोटी बैंक्स को दिक्कत आ सकती है और छोटी बैंक्स, जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि छोटी बैंक्स को पैसा रेज करने में दिक-, दिक्कत आएगी और अगर रेज कर भी लेंगे वो लोग तो हायर इंटरेस्ट रेट पे उनको रेज करना पड़ेगा। दूसरी बड़ी बात है कि अगर पैनिक फैलता है तो लोग छोटी बैंक से पैसा निकालना शुरू करते हैं और बड़ी बैंक्स में रखना शुरू कर देते हैं, या फिर कोई अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हैं, चाहे वो गोल्ड की बात करें, बॉन्ड की बात करें, एफडी वगैरह की बात करें, लेकिन बड़ी बैंक्स में वो प्रीफर करते हैं या फिर थोड़ा बहुत निकालते हैं। तो कहीं ना कहीं एक, एक, एक ये बड़ा रीज़न यहाँ पर ज़रूर बन सकता है। और देखो कम, बैंक अच्छा है, शानदार बैंक है, डरने वाली कोई इतनी बड़ी बात मुझे लगती नहीं है। लेकिन जहाँ तक बात है खरीदारी की, मैं पहले भी कह चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा कि मैं 45 से 50 रुपए की रेंज का वेट कर रहा हूँ। अगर वहाँ पर जाएगा तो शायद एक बार के लिए इसको फिर से इवेल्युएट किया जाएगा कि अब मौके बन रहे कि नहीं और ग्लोबली सिचुएशन क्या है। अभी हाल फिलहाल में एक और खबर आई थी भाई पुतिन को लेकर अरेस्ट वारंट जारी हुआ है, तो अगेन उसका कुछ होने वाला है नहीं, लेकिन फिर भी ग्लोबली जो सिचुएशन बनी हुई है वो उतनी अच्छी पॉजिटिव अभी नजर नहीं आ रही है, चाहे बैंक क्राइसिस को लेकर हो, चाहे रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर हो, और उसकी वजह से और भी सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो रही है, तो ग्लोबली वो चीज़ें बेटर नहीं हो रही है, जिसकी वजह से मैं मान के चलूँगा कि थोड़ा सा पेन होगा, पूरे बाजार में होगा, ठीक है, से बैंकिंग तक सीमित नहीं रहेगा, पूरे बाजार में होगा, लेकिन बैंकिंग ज़्यादा इफेक्ट होगा, ये जो बैंकिंग वाले जो हो रहा है अभी हा-, हाल फिलहाल में उसके चलते। तो मैं यही कहूँगा कि बहुत सारे ग्लोबल इवेंट्स हैं जो कहीं ना कहीं बाजार को परेशान कर रही है, परेशान कर सकती है। तो अभी एकदम से एक झटके में खरीदारी करना मेरे हिसाब से Stock Market में थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। मैं अभी भी मान के चल रहा हूँ कि पूरे बाजार में अभी भी आपको 8 से 9% का करेक्शन कम से कम देखने को मिलने वाला है। बाकी मर्जी आपकी है, वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.